Hello friends, welcome to our YouTube channel Munni Das. तो दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे bearish Engulfing Candlestick Patterns के बारे में। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम देखेंगे कि ये Bearish Engulfing Patterns कैसे दिखने में है और दोस्तों ये चार्ट्स में कहाँ बनते हैं एंड इसके ऊपर बेस करके हम कैसे ट्रेड ले सकते हैं। और दोस्तों ऐसे ही मैंने बहुत सारे कैंडलस्टिक का वीडियो बनाई हूँ जो कि आपको नंबर वाइज प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो दोस्तों आज का वीडियो है Candlestick part 11। और दोस्तों सारे कैंडलस्टिक का वीडियो को आपको ज़रूर देखना है क्योंकि दोस्तों सारे कैंडलस्टिक के वीडियो से आपको हेल्प मिलने वाला है। और दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हो so please subscribe my channel and hit the bell icon. तो दोस्तों आप देख सकते हो आपके सामने दो कलर का कैंडल है, एक तो है ग्रीन कलर में, एक तो है रेड कलर में। सो दोस्तों ये दो कलर को कैंडल को हम एक साथ बोलेंगे Bearish Engulfing Candles, क्योंकि दोस्तों ये जो ग्रीन कलर का कैंडल है इसको फुल्ली कवर कर लिया ये रेड वाला कैंडल। तो दोस्तों ये ग्रीन कलर कैंडल का ओपनिंग नीचे होता है एंड क्लोजिंग इसका ऊपर होता है। और दोस्तों ये जो रेड कलर कैंडल है अपसाइड इसका ओपनिंग होता है और दोस्तों नीचे इसका क्लोजिंग पॉइंट होता है। अगर दोस्तों ये ग्रीन कलर का जो कैंडल का क्लोजिंग पॉइंट है इधर भी अगर रेड कलर कैंडल का ओपनिंग होता है, मतलब सिमिलर कंडीशन पे ओपनिंग होना चाहिए, और दोस्तों इसको ब्रेक करके और नीचे इसको कवर कर लेता है, तभी दोस्तों हम इसको Bearish Engulfing Candles बोलेंगे। अगर दोस्तों ये ग्रीन कलर कैंडल का नीचे ये रेड कलर कैंडल का ओपनिंग होता है एंड उसके बाद नीचे इसको कवर कर लेता है, तो दोस्तों ये Bearish Engulfing Candles नहीं है, मतलब ये रेड कलर कैंडल के अंदर ये ग्रीन कलर कैंडल को होना चाहिए, तभी हम दोस्तों इसको Bearish Engulfing Candles बोलेंगे। और दोस्तों इसका जो आप विक देख सकते हो ये काफ़ी छोटा है, कभी-कभी नहीं भी होता है। अगर दोस्तों होगा भी शायद इस रेड कैंडल से बड़ा भी होगा, तभी दोस्तों ये Bearish Engulfing Pattern से बोलेंगे, क्योंकि दोस्तों ये ग्रीन कलर कैंडल का जो बॉडी है ये बॉडी छोटा होना चाहिए, विक कितना भी बड़ा हो लेकिन इसका बॉडी छोटा होना चाहिए और इस रेड कलर कैंडल के अंदर आना चाहिए, तभी दोस्तों हम इसको Bearish Engulfing Candles बोलेंगे। सो दोस्तों अभी हम चार्ट में देखेंगे कि ये Bearish Engulfing Patterns कहाँ बनते हैं। सो, दोस्तों आप देख सकते हो ये एक Bearish Engulfing Candlestick Pattern है, क्योंकि दोस्तों इस रेड कलर कैंडल का ओपनिंग एंड क्लोजिंग पॉइंट आप देख सकते हो एंड उसके अंदर इस ग्रीन कलर कैंडल का ओपनिंग एंड क्लोजिंग पॉइंट है। सो, दोस्तों ऑलमोस्ट इस ग्रीन कलर का जो कैंडल है ये रेड कलर कैंडल के अंदर होना चाहिए, तभी दोस्तों हम इसको Bearish Engulfing बोलेंगे। और दोस्तों ये अप ट्रेंड में बनना चाहिए, कहाँ बनना चाहिए? अप ट्रेंड में बनना चाहिए, क्योंकि दोस्तों ये बियरिश Candlestick pattern है। तो जितने भी बियरिश Candlestick Pattern आपको देखने के लिए मिलेगा सब आपको अप ट्रेंड में देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि दोस्तों बियरिश मतलब ये है कि प्राइस क्या होगा, नीचे आएगा, राइट। तो दोस्तों प्राइस कब नीचे आएगा? जब मार्केट कंटिन्यू अप ट्रेंड मतलब अपसाइड मूव करेगा, उसके बाद ही क्या होता है, जो कैंडल्स पैटर्न्स होता है मार्केट क्या होता है, नीचे आते हैं, राइट। तभी दोस्तों क्या होता है, Bearish Engulfing Patterns या फिर जो भी बियरिश Candlestick Pattern होगा वो अप ट्रेंड में बनेगा। सो, दोस्तों आप देख सकते हो कि Bearish Engulfing Patterns कहाँ आपको देखने में मिल रहा है, ये अप ट्रेंड में देखने के लिए मिल रहा है। उसके बाद ये पैटर्न्स बनने के बाद आपको डाउन मूव देखने के लिए मिलता है, मतलब ये डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो जाता है। तो दोस्तों ये Bearish Engulfing Patterns up trend में क्यों बनता है? सो, दोस्तों फॉर एग्जांपल के लिए हम इधर कोई स्टॉक को या फिर अगर ऑप्शन में ट्रेड करते हो तो दोस्तों ऑप्शन के कॉल को पकड़ लेते हैं। तो इसी कंडीशन में जब दोस्तों ज़्यादा लोग इस स्टॉक को या फिर ऑप्शन को बाय करने में इंटरेस्टेड है, तभी दोस्तों इसका जो ट्रेंड है ये अप मूव होता है। मतलब इसमें क्या है, बुल्स काफ़ी स्ट्रांग है एंड बुल्स क्या करता है, इस प्राइस को ऊपर ले जाता है। तो बुल्स वो होते हैं जो चाहते हैं प्राइस अप मूव करे। तो दोस्तों एक कंडीशन तब आता है जब क्या होता है, स्टॉक का प्राइस कंटिन्यूअसली नीचे आता है। तो दोस्तों क्यों नीचे आता है? बिकॉज इस प्राइस कंटिन्यू क्या हुआ, बायर्स तो इस प्राइस को ऊपर ले गया है। तो दोस्तों कोई स्टॉक को अगर कोई बाय भी करता है तो बहुत सारे लोग स्टॉक को सेल भी करेंगे, क्योंकि दोस्तों अगर आप कोई स्टॉक को बाय करते हो तो आप सेल भी करोगे, राइट। तो दोस्तों अगर आपको एक कंडीशन पे आगे मुनाफा हो जाता है तब दोस्तों आप स्टॉक को सेल करोगे। तो ऐसे ही बहुत सारे लोग एक कंडीशन में सेल करने में इंटरेस्टेड होता है, तभी दोस्तों उस स्टॉक का प्राइस कंटिन्यू नीचे घाता है जो आपको देखने में मिलता है। तो दोस्तों अप ट्रेंड में ये Bearish Engulfing Patterns अगर बनेगा तो ये सेल सिग्नल देता है। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये एक चार्ट पैटर्न्स में ये Bearish Engulfing Patterns आपको अप ट्रेंड में देखने के लिए मिल रहा है। उसके बाद इसका जो ट्रेंड है कितना डाउन मूव किया है। तो अभी हम लाइव चार्ट में ये Bearish Engulfing Patterns को देखेंगे और दोस्तों इसके ऊपर आपको एक Trading Strategy भी मैं बता दूंगी जिसके ऊपर बेस करके आप कंफर्मेशन उसमें ट्रेड ले सकते हो। सो, दोस्तों फिलहाल अभी हम निफ्टी 50 के चार्ट्स में हैं और ये चार्ट्स आपको 15 मिनट्स में देखने के लिए मिल रहा है। सो, दोस्तों अभी ये लाइव चार्ट चल रहा है क्योंकि दोस्तों आज 18 में है, इसी दिन मैं ये वीडियो बना रही हूँ। सो, दोस्तों अभी हम इधर इस लाइव चार्ट में एक Bearish Engulfing Patterns को देखेंगे। सो, दोस्तों हम इसको स्क्रॉल करते हैं। सो, दोस्तों इधर आपको एक Bearish Engulfing Patterns देखने के लिए मिल रहा है। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये जो रेड कलर का कैंडल है इसके अंदर ये ग्रीन कलर का कैंडल आ गया है। और दोस्तों ये क्या है, ये अप ट्रेंड है। अप ट्रेंड में आपको ये Bearish Engulfing Patterns देखने के लिए मिल रहा है। सो, दोस्तों मैं इसको जूम करती हूँ ताकि आपको इस कैंडल का डिफरेंस अच्छा से पता चले।
सो, दोस्तों आप देख सकते हो ऑलमोस्ट ये ग्रीन कलर कैंडल का जो क्लोजिंग है एंड रेड कलर कैंडल का ओपनिंग ऑलमोस्ट सिमिलर है। थोड़ा सा डिफरेंस है ये रेड कलर कैंडल थोड़ा अपसाइड ओपन हुआ। तो दोस्तों आप देख सकते हो उसके बाद ये ग्रीन कलर कैंडल को इस red colour candle fully cover कर लिया और वो भी दोस्तों आपको अप ट्रेंड में दिखने के लिए मिल रहा है। तो दोस्तों ये प्रॉपर एक Bearish Engulfing Pattern है। उसके बाद आप देख सकते हो इसका ट्रेंड कितना डाउन मूव किया है। सो, दोस्तों ये जो Bearish Engulfing Patterns आपको कहाँ देखने के लिए मिल रहा है? आपको अप ट्रेंड में टॉप के पास देखने के लिए मिल रहा है। उसके बाद दोस्तों इसका ट्रेंड काफ़ी गिरा है तो आप देख सकते हो कंटिन्यूअसली मार्केट नीचे की तरफ आया है। और दोस्तों ये जो Bearish Engulfing Patterns अगर आपको टॉप में देखने के लिए मिले और एक भी कंडीशन होना चाहिए तभी दोस्तों ये फुल्ली अच्छा से वर्क करता है। और दोस्तों अगर ये Bearish Engulfing Patterns अगर आपको रेसिस्टेंस के पास देखने मिले तो दोस्तों ये फुल्ली वर्क करता है। तो दोस्तों अभी हम रेसिस्टेंस को ड्रॉ करेंगे कि सो, दोस्तों ये जो निफ्टी का चार्ट है ये ऑलरेडी हाई पे ट्रेड कर रहा है। तो दोस्तों आप 15 मई के चार्ट्स देख लेना तो आपको पता चलेगा ये जो निफ्टी का चार्ट है ये ऑलरेडी हाई पे ट्रेड कर रहा है। तो इसी हाई में क्या देखने मिला, हमको एक Bearish Engulfing Patterns देखने के लिए मिला। उसके बाद आप देख सकते हो ये इसका जो ट्रेड है कितना डाउन मूव किया है। सो, दोस्तों अभी हम बात करते हैं अगर आप Bearish Engulfing Patterns के ऊपर ट्रेड लेते हो तो दोस्तों आप कैसे ट्रेड लोगे। अगर दोस्तों ये बियरिश कैंडलस्टिक फॉर्म होने के बाद अगर आप नेक्स्ट कैंडल में ट्रेड लेते हो तो दोस्तों ये Bearish Engulfing Patterns के ऊपर, ठीक है, आपका क्या रहेगा, आपका एसएल रहेगा। अगर आप Bearish Engulfing Patterns के नेक्स्ट कैंडल में अगर आप ट्रेड लेते हो तो दोस्तों आपका एसएल क्या रहेगा, Bearish Engulfing Patterns के ऊपर रहेगा। अगर दोस्तों आपको कंफर्मेशन में ट्रेड लेना है, क्या लेना है, अगर दोस्तों आपको कंफर्मेशन में ट्रेड लेना है तो दोस्तों आप कहाँ ट्रेड लोगे, थर्ड वाला कैंडल पे ट्रेड लोगे, ठीक है। मतलब आप देख सकते हो ये क्या है, ये एक जोन है, ये एक जोन, छोटा सा एक जोन बनाया क्योंकि दोस्तों मार्केट कंटिन्यूअसली इधर चार कैंडल कंटिन्यू बनाया, उसके बाद ऊपर गया, फिर से मार्केट इधर ही आके सपोर्ट लिया, आप देख सकते हो। उसके बाद ये दो जो कैंडल है, दो जो ग्रीन कैंडल आपको देखने के लिए मिला, ये रिटेस्ट वाला कैंडल होता है। तो दोस्तों जब भी इस लाइन को मार्केट ब्रेक करेगा तभी दोस्तों आपको क्या करना है, एंट्री करना है। मतलब ये थर्ड वाला कैंडल पे आपको क्या करना है, एंट्री करना है। तो दोस्तों अगर आप थर्ड वाला कैंडल पे एंट्री करते हो तो दोस्तों क्या होगा, इस साइड आपका क्या रहेगा, एसएल रहेगा, ठीक है। सो दोस्तों अगर आप इस कैंडल में एंट्री करते हो तो दोस्तों उसके बाद आप देख सकते हो आपको कितना डाउन मूव मिलता है। और दोस्तों अगर आपको टॉप में रेसिस्टेंस के पास ये Bearish Engulfing Patterns देखने के लिए मिलता है तो दोस्तों आपको थोड़े पेशेंटली बैठना है। अभी दो तीन कैंडल फॉर्म होने के बाद ही आप उसमें ट्रेड लोगे तो दोस्तों इसमें थोड़ा रिस्क कम होता है।
अगर दोस्तों इस टाइप का बने कि दो कैंडल है, उसके बाद थर्ड वाला कैंडल इसको ब्रेक कर रहा है तो दोस्तों इसमें क्या कर सकते हो, आप एंट्री कर सकते हो। लेकिन कभी-कभी ये होता है कि आपको ये Bearish Engulfing Patterns बनने के बाद इधर चार पांच कैंडल कंटिन्यू इधर ही, अ, साइड वे मूव होता है, उसके बाद ब्रेक करता है। तो दोस्तों ऐसे कंडीशन पे आपको थोड़े पेशेंटली बैठना है, उसके बाद आपको एंट्री करना है। सो, दोस्तों I hope कि आपको क्लियर हो गया है कि ये Bearish Engulfing Patterns जब आप ट्रेंड में आपको टॉप के पास एंड रेसिस्टेंस के पास देखने मिले, उसके बाद दोस्तों अगर आप इसी कैंडल में नेक्स्ट वाला कैंडल में ट्रेड लेते हो तो इसके ऊपर आपका एसएल रहेगा। अगर आपको कंफर्मेशन में ट्रेड लेना है तो थोड़े आपको पेशेंटली बैठना है, उसके बाद आपको ट्रेड में एंट्री करना है। सो, दोस्तों I hope कि ये क्लियर हो गया है। चलो अभी हम एक नेक्स्ट स्टॉक पे देखेंगे ये Bearish Engulfing Candlestick Patterns को। सो, दोस्तों फिलहाल अभी हम कोटक महिंद्रा बैंक की चार्ट्स में हैं और ये चार्ट्स आपको 15 मिनट्स में देखने के लिए मिल रहा है। सो, दोस्तों आप देख सकते हो ये लाइव चार्ट है। फिलहाल कोटक महिंद्रा बैंक की शेयर प्राइस जो चल रहा है one thousand nine hundred twenty seven rupees. So दोस्तों इधर हम एक Bearish Engulfing Patterns को अभी ढूंढेंगे। देख सकते हो एक Bearish Engulfing Patterns आपको देखने के लिए मिल रहा है। इसका डेट है 16 मई। सो, दोस्तों इधर जो ये ग्रीन वाला कैंडल है ये फुल्ली ये रेड वाला कैंडल के अंदर आया है। और दोस्तों ये क्या है, ये एक अप ट्रेंड है। अप ट्रेंड में आपको टॉप के पास ये एक Bearish Engulfing Patterns देखने के लिए मिल रहा है। सो, दोस्तों मैं इसको क्या करती हूँ, मैं इसको जूम करती हूँ ताकि आपको अच्छे से देखने में मिले। सो, दोस्तों आप देख सकते हो ये ग्रीन कलर कैंडल का ओपनिंग है एंड ये पॉइंट इसका क्लोजिंग पॉइंट है और रेड कलर कैंडल का ओपनिंग ये है एंड क्लोजिंग इसका नीचे है। सो, दोस्तों ये जो ग्रीन कलर कैंडल है ये फुल्ली रेड कलर कैंडल के अंदर आगे है। सो, दोस्तों इसको हम एक Bearish Engulfing Patterns बोलेंगे। ये वाला ग्रीन कलर का कैंडल का जो ओपनिंग एंड क्लोजिंग ऑलमोस्ट इस रेड कलर कैंडल के अंदर ही है। तो दोस्तों ये भी एक Bearish Engulfing Patterns है। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये कंटिन्यू दो दो बार एक Bearish Engulfing candle patterns बना। तो दोस्तों मैंने क्या बताया, जब भी आप टॉप में देखो तो उसके नेक्स्ट वाला कैंडल में आप एंट्री मत करो, क्योंकि दोस्तों आप देख सकते हो उसके बाद ये Bearish Engulfing Pattern उतना भी फॉर्म अच्छा से ठीक नहीं हुआ। तो दोस्तों ये एक परफेक्ट Bearish Engulfing Pattern है, क्योंकि ये रेड कलर कैंडल का जो ओपनिंग है ये ग्रीन कलर कैंडल के क्लोजिंग के ऊपर है। सो, दोस्तों उसके बाद मार्केट ने ये क्या हुआ, ये साइडवेज मूव हुआ, राइट। साइडवेज मूव होने के बाद मार्केट ने ब्रेक किया। सो, दोस्तों अगर आप ये Bearish Engulfing candle patterns के ऊपर ट्रेड लेते हो तो आप कैसे ट्रेड लोगे। सो, दोस्तों इसको मैं पहले क्लोज लाती हूँ।
सो, दोस्तों आप देख सकते हो मार्केट कंटिन्यू क्या था, मार्केट कंटिन्यू अप ट्रेंड था एंड इसी अप ट्रेंड के पास आपको एक Bearish Engulfing Patterns देखने के लिए मिल गया। उसके बाद मार्केट ने कितना नीचे तक मूव किया है और दोस्तों ये आपको टॉप में देखने के लिए मिल रहा है, ये एक रेसिस्टेंस पॉइंट्स है। तो दोस्तों मैं क्या करती हूँ, मैं एक रेसिस्टेंस पॉइंट्स इसमें ड्रॉ करती हूँ ताकि आपको अच्छा से पता चले। तो दोस्तों मार्केट इधर भी रेसिस्टेंस लिया, फिर से दोस्तों अपसाइड इसका ओपनिंग हुआ एंड ओपनिंग होने के बाद मार्केट नीचे आया, ये भी एक इसका रेसिस्टेंस पॉइंट्स है। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो क्लोज आया था। तो दोस्तों इसी कंडीशन में ये आपको एक Bearish Engulfing Patterns इसी रेसिस्टेंस के पास आपको देखने के लिए मिल गया। तो दोस्तों उसके बाद आप देख सकते हो मार्केट कितना डाउन मूव किया है। सो दोस्तों अगर आप नेक्स्ट वाला कैंडल में ट्रेड लेते हो, मतलब ये जो आपको Bearish Engulfing Patterns देखने के लिए मिल रहा है, उसके बाद नेक्स्ट वाला ग्रीन कैंडल में अगर आप ट्रेड लेते हो तो दोस्तों ये वाला जो क्या है, ये वाला आप रेसिस्टेंस देख रही हो, इसी रेसिस्टेंस के ऊपर आपका एसएल रहता, ठीक है, इसी रेसिस्टेंस के ऊपर आपका सेल रहता। Because आप देख सकते हो मार्केट कंटिन्यूअसली इधर भी टच किया, इधर भी टच किया, तो दोस्तों ये काफ़ी एक इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस पॉइंट्स है। तो दोस्तों ऊपर साइड अप साइड आपको क्या रखना पड़ता है, एसएल रखना पड़ता। और दोस्तों अगर आप थर्ड कैंडल में ट्रेड लेते हो तो दोस्तों इधर आपका क्या होता, इधर आपका एंट्री पॉइंट रहता और दोस्तों इसके ऊपर आपका क्या हो रहता, इसके ऊपर आपका एसएल रहता। क्योंकि दोस्तों आप देख सकते हो ये एक जोन टाइप्स का बनाया, क्या बनाया, ये एक जोन टाइप्स का बनाया। Because आप देख सकते हो मार्केट जब ऊपर जा रहा था इधर बहुत सारा कैंडल्स बनाया, राइट, इधर थोड़ा टाइम स्पेंड किया, टाइम स्पेंड करके मार्केट ऊपर गया, फिर से दोस्तों मार्केट इधर ही आके थोड़ा सपोर्ट लिया एंड उसके बाद अप साइड में आपको ये Bearish Engulfing Patterns देखने के लिए मिल रहा है। तो उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो मार्केट जब भी इस जोन को क्या कर रहा है, ब्रेक कर रहा है, तभी दोस्तों आपको क्या करना है, एंट्री करना है। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो कितना डाउन मूव किया है। तो दोस्तों मैं इसको क्या करती हूँ, पहले क्लोज लाती हूँ ताकि आपको कितना डाउन मूव किया है ये पता चले। सो, दोस्तों आप देख सकते हो ये Bearish Engulfing Pattern है, अगर इधर बनता है एंड इसी जगह अगर आपका एंट्री होता है, सो दोस्तों कितना डाउन मूव किया है। सो, दोस्तों जब भी Bearish Engulfing Patterns अगर आपको अप ट्रेंड में टॉप के पास एंड रेसिस्टेंस के पास अगर देखने मिले तो दोस्तों आपको थोड़ा वेट करना है, पेशेंटली बैठना है एंड सही जगह पे आपको क्या करना है, एंट्री करना है। क्यों क्योंकि दोस्तों कभी-कभी ये Bearish Engulfing Patterns अगर आपको टॉप में देखने के लिए मिले उसके बाद नेक्स्ट वाला कैंडल क्या होता है, साइडवेज मूव करता है। तो दोस्तों आपको थोड़े पेशेंटली बैठना है एंड सही जगह पे आपको एंट्री करना है। सो दोस्तों I hope कि आपको क्लियर हो गया है कि ये Bearish Engulfing Patterns अगर आपको अप ट्रेंड में टॉप के पास और रेसिस्टेंस के पास अगर मिले तो ये कितना अच्छा से वर्क करता है। सो दोस्तों आपने देख लिया।
सो आई होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो हेल्पफुल रहा होगा तो वीडियो को लाइक करना एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और दोस्तों कोई भी कन्फ्यूजन रहे तो आप नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। सो, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a good day.